हेलो स्टूडेंट्स, Dhakad Concept के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आया हूँ Weekly Current Affairs। मैंने दो वीक से तो कर रहा हूँ, मैं तीसरा वीक है, उसमें 10 से 16 मई का जो वीक है उसको हम कवर करेंगे। और इस Weekly Current Affairs के साथ साथ में आपका Daily Current Affairs तो आ ही रहा है, तो आप इन सबको देखिएगा। और इस Weekly Current Affairs में मैंने जो Daily Current Affairs में क्वेश्चन लिए हैं उनमें से कुछ क्वेश्चन को लिया, साथ में कुछ क्वेश्चन नए भी लिए हैं, तो एक बार आप ज़रूर इसको देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा जो क्वेश्चन है, सर्वेंट ऑफ इंडिया के संस्थापक की जन्म वर्षगांठ हाल ही में मनाई गई है। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया क्या है, एक सोसाइटी थी जो, अ, हमारे आज़ादी के आंदोलन के दौरान बनाई गई थी 1905 में, और इसको स्थापना करने वाले थे गोपाल कृष्ण गोखले। तो पहला आंसर होगा इसका गोपाल कृष्ण गोखले 1905 में भारतीय कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी बने थे। तो जो बनारस अधिवेशन हुआ था, जहाँ पर अधिवेशन होता था उसके नाम से वो अधिवेशन को जाना जाता था, तो बनारस अधिवेशन के अध्यक्ष भी बने थे गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इनको भारत का ग्लेडस्टोन भी बोला जाता है। ग्लेडस्टोन क्या होता है? ग्लेडस्टोन का मतलब है कि ये इनमें प्रतिभा थी कि तार्किक क्षमता से दूसरे व्यक्ति को ये, अ, कन्विंस कर लेते थे, अपने तर्क शक्ति इनकी बहुत खास थी, तो इसीलिए इनको ग्लेडस्टोन बोला जाता था। एक और खास बात गोपाल कृष्ण गोखले के बारे में है कि ये महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु भी थे। राजनीतिक गुरु यानी उनकी सलाह राजनीति में ये मानते थे। जैसा कि महात्मा गांधी जब भारत आए थे 9 जनवरी 1915 को, तो इन्होंने बोला था कि एक साल तक आप गां-, गांधी जी को बोला था कि 1915 से 1916 आप भारत को सिर्फ विजिट करिए, देखिए सिर्फ भारत को, आंखें खुली रखिए, कान खुले रखिए, लेकिन मुंह बंद रखिए, आप उसको विजिट करिए। तो राजनीतिक गुरु भी ये कहलाते हैं। तो सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक गोपाल कृष्ण गोखले हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो हाल ही में किस व्यक्ति का एक सौ उनसाठवां जन्मदिवस मनाया गया, जिसे एशिया का से सबसे पहले नोबेल पुरस्कार मिला था, और यह नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला वह, अ, पहला गैर यूरोपियन भी था। तो देखिए गोपाल, अ, ये जो, अ, नोबेल पुरस्कार भारत से मिला था उनका नाम है रविन्द्रनाथ टैगोर, और रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल पुरस्कार मिला था। किस क्षेत्र में मिला था? तो साहित्य के क्षेत्र में ये नोबेल पुरस्कार इनको मिला था। तो ये ऐसे नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले, अ, पहले गैर यूरोपियन, पहले एशियन थे। दूसरा जो, अ, रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, ये भारत और बांग्लादेश दोनों का राष्ट्रगान लिखने वाले व्यक्ति हैं, और ऐसे पहले व्यक्ति हैं विश्व में जिन्होंने दो देशों का राष्ट्रगान लिखा है, नेशनल एंथम लिखा है। तो भारत का तो आपको पता ही है जनगण मन है नेशनल एंथम, और बांग्लादेश की अगर बात करें तो आमार सोनार बांग्ला जो है वहाँ का नेशनल एंथम है। तो ये इनसे रिलेटेड फैक्ट है। दूसरा एक अगर हम करंट की बात करें तो इसराइल में जो तेल अवीव एक जगह है, तो इसराइल में तेल अवीव जगह पर वहाँ की एक गली का नाम भी हाल ही में टैगोर स्ट्रीट किया गया था। तो टैगोर गली या टैगोर स्ट्रीट उसको बोलेंगे। ये अभी हाल ही में इनके, अ, जन्मदिन की जो वन फिफ्टी नाइन्थ एनिवर्सरी मनाई गई थी तभी किया गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अभी हाल ही में बाघों की कुल जनसंख्या के अनुमान के आंकड़ों में पश्चिम बंगाल स्थित सुंदरवन में 88 से 96 हो गई है। आखिरी बार भारत में जनगणना कब की गई थी? तो 2018 में की गई थी। अभी पहले थोड़ा बात करें सुंदरवन के बारे में तो सुंदरवन जो है वहाँ पर एक आर्द्र भूमि, विश्व की सबसे बड़ी आर्द्र भूमि है। आर्द्र भूमि का मतलब वेटलैंड्स होता है। वहाँ पर गंगा या और हम कहेंगे ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टा बनता है, बहुत बड़ा डेल्टा बनता है और वहाँ पर काफ़ी रिच बायोडाइवर्सिटी है। वहाँ पर यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में भी इसको शामिल किया हुआ है। तो वहाँ पर एस्टिमेट लगाया कि, कि बाघ वहाँ पर बढ़ गए हैं। तो आपका देखिए लास्ट गणना तो 2018 में हुई थी और ये जनगणना हमेशा चार साल के बाद होती है, यानी 2014 में हुई होगी, 2010 में हुई होगी और अभी 2018 के बाद 2022 में होगी। लेकिन अभी इन्होंने एस्टिमेट लगाया है कि वहाँ पर बाघों के जो फुटप्रिंट्स वगैरह के हिसाब से अनुमान लगाते हैं तो उसमें बाघों की जनसंख्या वहाँ पर बढ़ रही है। और चूँकि बंगाल टाइगर्स बहुत इंपॉर्टेंट है वहाँ के इकोलॉजिकल सिस्टम में, इसलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपके लिए कि राष्ट्र जनगणना कब हुई है या अभी अभी जो है वहाँ पर बाघों की जनसंख्या बढ़ रही है। 2018 की अगर हम बात करें तो 2018 से पहले जब 2014 में हुई थी तो 2014 से 2018 में 33 परसेंट बाघ करीब भारत में बढ़ गए थे। और एमपी को टाइगर स्टेट बोला जाता है क्योंकि एमपी में सबसे ज़्यादा बाघ है। जिस राज्य में सबसे ज़्यादा बाघ होंगे उसको टाइगर स्टेट बोला जाता है। एमपी में 526 हैं और कर्नाटक की बात करें तो वहाँ पर 524 बाघ है। तो टाइगर स्टेट का दर्जा अभी एमपी को मिला हुआ है। इससे पहले कर्नाटक के पास था तो अभी एमपी को वापस इसका टाइगर स्टेट का दर्जा मिला हुआ है। अगर बात करें कि टाइगर डे कब मनाया जाता है तो 29 जुलाई को इंटरनेशनल टाइगर डे सेलिब्रेट किया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करें तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी कहाँ पर कहाँ पर स्थित है? तो ये क्वेश्चन मैंने Daily Current Affairs में से ही उठाया है। अगर कोई व्यक्ति Daily Current Affairs नहीं देख पा रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुणे में ये नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी वहाँ पर स्थित है। इस नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी ने क्या किया है, अभी हाल ही में कोविड कवच नाम से, कोविड कवच कोविड कवच के नाम से एक टेस्ट विकसित किया है कोविड नाइन्टीन के लिए, एंटीबॉडी टेस्ट है। और इसके प्रोडक्शन के लिए जाइडस एक कंपनी है, उसको इन्होंने ऑथोराइज़ किया है। एक टेस्ट तो आपको पता है कि भारत में चल ही रहा है, आर टी पी सी आर बोलते हैं, जिसका रिजल्ट थोड़ा लेट आता है और थोड़ा महंगा भी पड़ता है। एक टेस्ट होता है एंटीबॉडी टेस्ट, तो ये एंटीबॉडी टेस्ट जो है इन्होंने डेवलप किया है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी कहाँ पर स्थित है ये आपसे पूछा जा सकता है। अगले की अगर हम बात करें, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में संसद की लोक लेखा समिति का अध्यक्ष बनाया गया है? तो संसद की लोक लेखा समिति यानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया है अधीर रंजन चौधरी। अब अगर पीएसी के बारे में बात करें तो पीएसी यानी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी हर साल इसको नियुक्त किया जाता है, हर साल इसके अध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। सबसे पहले 1921 में इस, इस कमेटी की स्थापना की गई थी और 1961 से ये परंपरा है कि इसका अध्यक्ष जो होगा वो विपक्ष का नेता होगा। तो आपको पता है अधीर रंजन चौधरी जो है कांग्रेस के लीडर हैं लोकसभा में, तो लोकसभा के अध्यक्ष जो है इसके नेता बनेंगे। इसमें कुल 22 सदस्य होते हैं और 22 में से 15 सदस्य लोकसभा के होते हैं और 7 सदस्य जो है इसमें राज्यसभा से होते हैं। लोक लेखा समिति का कार्य क्या होता है? लोक लेखा समिति का कार्य होता है कि जो सीएजी यानी कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल यानी भारत का नियंत्रक और महालेखा परीक्षक, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, वो एक रिपोर्ट देता है, उस रिपोर्ट को ये छानबीन करते हैं, उसको एनालिसिस करते हैं, वो इसका काम होता है लोक लेखा समिति का। ऐसी दूसरी भी समितियां होती है लोकसभा में, जैसे प्राकलन समिति होती है या सार्वजनिक उपक्रमों पर समिति होती है, उसी तरीके से एक स्थायी समिति है। तो ये जो पंद्रह और बाईस पंद्रह और सात मेंबर है लोकसभा राज्यसभा से होते हैं, बाईस मेंबर में अध्यक्ष भी शामिल है जो कि अधीर रंजन चौधरी हैं। तो पूरे साल भर तक ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। चलिए देखते हैं आगे का क्वेश्चन। अगर हम बात करें यहाँ पर एक सीएजी के बारे में भी अगर मैं बता दूं आपको, राजीव महर्षि जो हैं, राजीव महर्षि भारत के अभी नियंत्रक और महालेखा परीक्षक हैं, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेत्रावली अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? नेत्रावली अभ्यारण्य या नेत्रावली सेंचुरी गोवा में स्थित है। अभी हाल ही में चर्चा में था क्योंकि यहाँ पर ब्लैक पैंथर देखा गया है। जनरली ब्लैक पैंथर ऐसे दिखता नहीं है, वैसे तो इसका कलर भी काला होता है और बहुत ही शाय एनिमल होता है, तो आपका ऐसे दिखता नहीं है। तो ये वहाँ के इकोलॉजी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है गोवा में। गोवा की अगर बात करें तो प्रमोद सावंत जो है वहाँ के चीफ मिनिस्टर है, प्रमोद सावंत, ये, ये आप ध्यान रखिएगा। दूसरा, ये जो ब्लैक पैंथर है ये इसका कलर जो है काला होता है, ये कोई अलग प्रजाति नहीं है, कुछ शरीर में हार्मोन्स के कारण ये कलर इसका काला रह जाता है। तो ब्लैक पैंथर जो है, आपने मोगली देखा होगा तो उसमें बघीरा जो था वो ब्लैक पैंथर ही था। ठीक है, नेक्स्ट की बात करते हैं। इनमें से किस अभिनेत्री को हाल ही में यूनेप का गुडविल ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो यूनेप का गुडविल ब्रांड एम्बेसडर जो है दिया मिर्जा को नियुक्त किया गया है। ये एक्चुअली रीअपॉइंटमेंट हुआ है, पहले भी यही थे, अभी वापस इनको 2022 तक के लिए goodwill brand ambassador United Nation का, United Nation Environment Programme, UNEP का पूरा नाम है यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इनका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। यूनाइटेड नेशन का जो यूनेप है इसकी स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। एक सम्मेलन हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में जिसको हम बोलते हैं स्टॉकहोम सम्मेलन। तो स्टॉकहोम सम्मेलन के बाद में यूनेप की स्थापना हुई पर्यावरण संबंधी गतिविधियों को देखने के लिए, और इसी ने 5 जून को वर्ल्ड पर्यावरण दिवस जो है, विश्व पर्यावरण दिवस जो मनाया जाता है, उसकी शुरुआत की थी। यूनेप का हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो नैरोबी में यूनेप का हेडक्वार्टर है, यानी नैरोबी कहाँ पर है? केनिया में, केनिया में इसका हेडक्वार्टर है। इस यूनेप ने ही सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजी जिसको बोलते हैं, जिनके जिनके बारे में बोला गया है कि 2030 तक उनको पाना है, तो सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी यूनेप ने किए। तो यूनाइटेड नेशन की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट संस्था है। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करें, निम्न में से हाल ही में किसे इराक का प्रधानमंत्री बनाया गया है? इराक का प्रधानमंत्री बनाया गया है किसे, ये आपका क्वेश्चन है। और इराक का प्रधानमंत्री हाल ही में यहाँ पर Mustafa al Kadhimi, actually Kadhimi al Mustafa नाम है उनका, तो मुस्तफ़ा अल कादिमी या कादिमी अल मुस्तफ़ा अगर कहीं पर भी आ जाए तो ये इराक के नए प्रधानमंत्री बने। इराक एक्चुअली बहुत ही आ, ऐसा रीज़न रहा है जहाँ पर अनसर्टेनिटी है, अस्थायित्व है, और वहाँ पर अभी प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, तो वहाँ के बारे में आपको पूछा जा सकता है। वहाँ के राष्ट्रपति के बारे में अगर पूछे तो वहाँ के राष्ट्रपति का नाम है बहराम सालिह, बहराम सॉरी यहाँ पर लिखा नहीं जा रहा है, बहराम सालिही। और अगर हम बात करें इराक की करेंसी की तो इराक की करेंसी है दिनार। अगर हम बात करें इराक की कैपिटल की तो इराक की कैपिटल है बगदाद। तो ये इराक से रिलेटेड मैंने आपको इन्फॉर्मेशन बताई है। और इराक जो है बहुत ही आ, मैंने बताया अस्थायी वाला रीज़न है। वहाँ पर सद्दाम हुसैन के बाद में ये सारी चीज़ें जो है शिया सुन्नी का झगड़ा और बहुत सारी चीज़ें हैं। इराक की अगर जोग्राफिकल लोकेशन में आपको बताऊँ तो ये इराक है, आपको दिख रहा होगा ये इंडिया है और इंडिया के बाद में ये पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान और ये है आपका इराक। तो ये सारी तरफ से यहाँ पर है। और ये कुवैत एक सिटी है, तो कुवैत जो है एक शहर है। सद्दाम हुसैन ने यहाँ पर हमला भी किया था, उसके बाद में ही जो है बाद में सद्दाम हुसैन की सत्ता को तख्ता पलट कर दिया गया था। तो ईरान शिया कंट्री है, सऊदी अरेबिया यहाँ सुन्नी कंट्री है और इनके बीच में ही झगड़ा चलता रहता है। तो इराक में कुछ जो है वो सुन्नी है और कुछ जो है वो शिया है। तो यहाँ पर अभी काफ़ी टाइम के बाद स्थायित्व सरकार की ओर ये लोग बढ़ रहे हैं, तो देखते हैं कितने दिन चलती है। नेक्स्ट की बात करें तो वैशाख पूर्णिमा हाल ही में कब मनाई गई दोस्तों? तो वैशाख पूर्णिमा क्या है? वैशाख पूर्णिमा है कि जो गौतम बुद्ध है, तो गौतम बुद्ध का जो जन्म दिवस है और उनका जो ज्ञान प्राप्ति है वो वैशाख पूर्णिमा को हुई है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दिवस मनाया जाता है। वैसे तो ये पुराना क्वेश्चन है, लेकिन मैंने इसलिए लेकर आया हूँ कि वैशाख पूर्णिमा के बारे में मैंने सोचा थोड़ा आपको गौतम बुद्ध के बारे में बता दूंगा। सात मई को ये मनाया गया है और मैंने जैसा कि बताया कि गौतम बुद्ध का जन्मदिन और इनका एनलाइटनमेंट वो इसी दिन हुआ था। गौतम बुद्ध के बारे में अगर हम बात करें तो पाँच सौ तिरसठ बीसी में इनका जन्म हुआ था गौतम बुद्ध का, नेपाल में लुम्बिनी। लुम्बिनी एक जगह है नेपाल में, तो लुम्बिनी में इसका जन्म हुआ, इनका जन्म हुआ था नेपाल में। और इनकी डेथ की अगर बात करें तो 483 में कुशीनगर में इनकी डेथ हुई थी, कुशीनगर में। इनके बारे में अगर थोड़ी पर्सनल इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करें तो इनके फादर का नाम शुद्धोधन था, मदर का नाम इनका गौतमी था और इनका जो सन था उसका नाम राहुल था, इनकी वाइफ का नाम यशोधरा था। और इन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट मध्यम मार्ग का सिद्धांत दिया था। तो मध्यम मार्ग क्या है? एक्सट्रीम नहीं जाना है आपको, तो अपने जीवन में भी आप इसको उतार सकते हैं कि आप दोनों छोर पे एक्सट्रीम एंड पर नहीं रहकर बीच का रास्ता अपनाइए। और किसी भी चीज़ में एक्सट्रीमिज्म जब आता है, बहुत ही ज़्यादा डल या बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम, तो वो हानिकारक होता है। तो इन्होंने मध्यम मार्ग दिया जो आज के वर्तमान में भी प्रासंगिक है। नेक्स्ट अगर बात करें कि निम्न में से किस राज्य ने हाल ही में एफआईआर आपके द्वार योजना की शुरुआत की है? तो एफआईआर आपके द्वार योजना जो मध्य प्रदेश ने चालू की है। इसमें क्या होगा, आप फ़ोन करिए, सौ नंबर डायल करिए, पुलिस वाले आपके घर आएंगे और घर से ही एफआईआर जो है लॉन्च करेंगे, दर्ज कर देंगे। तो एफआईआर फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट होती है। पुलिस वाले कई बार जो है इसमें ही गड़बड़ करके, गड़बड़ या अच्छी खासी एफआईआर जो है इसी के ऊपर पूरी इन्वेस्टिगेशन होती है। तो अब आपके घर आकर एफआईआर दर्ज की जाएगी। अभी हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण पुलिस की इमेज भी काफ़ी सुधरी है, तो उसमें एक नया कदम है। तो मध्य प्रदेश ने ये संजीवनी वाहन भी है, मध्य प्रदेश ने आपको पता होगा जीवन अमृत योजना, संजीवनी वाहन, ये सारे जो है मध्य प्रदेश के इनोवेशन है जो भी हाल ही में किए थे। संजीवनी वाहन जो कोविड नाइन्टीन के टेस्ट के लिए एक वाहन है, दूसरा जीवन अमृत योजना वहाँ की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए उन्होंने चालू किया था।
बात करें अगले क्वेश्चन की, तो हाल ही में आपको बताना है कि 2020 का एबेल प्राइज़ किसे मिला है। एबेल प्राइज़ सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि वन और थर्ड दोनों ऑप्शन को मिला है, हिलेल फर्स्टेनबर्ग और यहाँ पर ग्रेगरी मार्गुलिस को मिला है। ये मैथ्स के क्षेत्र में दिया जाता है और मैथ्स का नोबेल प्राइज़ भी इसको कहा जाता है। तो इन दो लोगों को मिला है Norwegian Academy of Science and Letters के द्वारा, नॉर्वे के द्वारा, जो नॉर्वे कंट्री है, नॉर्वे के द्वारा इसको दिया जाता है। और अगर हम बात करें कि नोबेल पुरस्कार इसको क्यों बोला जाता है, गणित का नोबेल है नहीं, नोबेल नोबेल गणित में दिया भी नहीं जाता है, लेकिन इसको इसलिए बोला जाता है कि यहाँ पर साढ़े सात मिलियन स्वीडिश क्रोने दिए जाते हैं और वो जो है नोबेल में दिए जाने वाले नौ मिलियन स्वीडिश क्रोने के बराबर हैं, तो इतनी अमाउंट इसके साथ में दी जाती है, इसीलिए इसको नोबेल प्राइज़ जो है कहा जाता है। और ये दोनों व्यक्ति जो हैं, हेलेन फ्रस्टेनबर्ग और ग्रेगरी मार्गुलिस जो हैं, ये अपने देश से दूर जो है दूसरे देशों में बस गए हैं। एक्चुअली ये जो हेलेन हिलेल हैं ये तो जर्मनी के हैं, लेकिन वहाँ पर यहूदियों के कारण, अत्याचार के कारण जो है इनके पिताजी इसराइल में चले गए थे। तो अभी इसराइल में एक हिब्रू यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर ये पढ़ाते हैं। दूसरा ग्रेगरी मार्गुलिस की अगर हम बात करें तो ये रशिया के हैं, लेकिन वहाँ पर इनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने के कारण ये बाद में अमेरिका चले गए और वहाँ की येल यूनिवर्सिटी में पढ़ाते थे। इन दोनों को ये मिला है। और कैरन उलेनबर्ग जो सेकंड ऑप्शन है, इनको पिछले साल मिला था और ये जो महिला है इनको पहली बार एबेल पुरस्कार मिला था। एबेल पुरस्कार की स्थापना 2003 में हुई थी नॉर्वे में। इसके बाद अगर हम बात करें कि किस स्टेट में ऑलिव रिडली टर्टल है मास नेस्टिंग के लिए आते हैं, तो ये देखिए ऑलिव रिडली टर्टल है जो है पर्यावरण की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और इंडेंजर्ड स्पीसीज है एक्चुअली। और ये बहुत सारा किलोमीटर चलकर प्रशांत महासागर या उधर से आते हैं, करीब यहाँ पर 45 से 60 दिन यहाँ पर रहते हैं और नेस्टिंग करते हैं यहाँ पर, यानी समुद्र किनारे ये घोंसले बनाते हैं और वहाँ पर बच्चे देते हैं। और यहाँ पे एक बड़ी ही इकोलॉजिकल घटना है, अगर आप गूगल वगैरह पे देखेंगे तो आपको लगेगा कि क्या प्रकृति जो है यहाँ पर एक बड़ा ही अनोखा या विहंगम दृश्य होता है। तो अगर मैं आपके लिए एक फ़ोटो भी लेकर आया, आप देखिएगा ये ऑलिव रिडली टर्टल है और ये जो रेत है यहाँ पर, तो इस रेत में ये खोद कर इसको यहाँ पर घोंसले बनाते हैं और फिर इनमें बच्चों को जन्म देते हैं। और काफ़ी सारे बच्चे फिर यहाँ से निकल कर समुद्र की तरफ पानी में जाते हैं और अपने एक लंबे सफ़र के लिए निकल जाते हैं। और हर साल फिर इसी टाइम जो है मार्च के महीने में आते हैं और अभी मई के महीने में पैंतालीस साठ दिनों के बाद में यहाँ पर ये बच्चों को जन्म देते हैं। तो यहाँ पर एक अभ्यारण्य है, वो अभ्यारण्य जो है गाहिर माथा उसको बोलते हैं, और भीतरकनिका भी है, भीतरकनिका अभ्यारण्य है, भीतरकनिका ये अभ्यारण्य है वहाँ पर। तो वहाँ पर ये जो है है। इसके अलावा मैंने बताया गाहिर माथा है और ऋषिकुल्या है। तो गाहिर माथा और ऋषिकुल्या जगह है जो वहाँ की गंजम डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में, गंजम डिस्ट्रिक्ट आप याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा अगर याद नहीं रखें तो गंजम डिस्ट्रिक्ट जो है वो उड़ीसा में है। और गंजम डिस्ट्रिक्ट में गाहिर माथा मैंने बताया या फिर आपका ऋषिकुल्या है, वो जगह है जहाँ पर ये उड़ीसा में स्थित है। तो वहाँ पर ये मास मास नेस्टिंग या हैचिंग वहाँ पर होती है। वैसे तो ये महाराष्ट्र में भी आते हैं और महाराष्ट्र में ये जो ऑलिव रिडली टर्टल का उत्सव भी मनाया जाता है, लेकिन इस बार तो स्थगित कर दिया है। लेकिन वहाँ पर ऐसी मास नेस्टिंग नहीं होती है, वहाँ पर थोड़ी थोड़ी संख्या में होते रहता है, लेकिन मास नेस्टिंग जो है केवल उड़ीसा में होती है। तो यहाँ पर देखिए मैंने ऑप्शन लिखना मैं रह गया है, मैंने दूसरे दूसरे ऑप्शन लिख दिए हैं अच्छे ऑप्शन बनाने के चक्कर में। तो आप जो है उड़ीसा यहाँ पर पांचवा ऑप्शन कर लीजिएगा, उड़ीसा इसका एग्जैक्ट ऑप्शन है। बात करते हैं अगले की। तो अगला क्वेश्चन आपका, under which of the following scheme government ने शिशु, तरुण और किशोर लोन प्रोवाइड करती है या प्रोवाइड किए जाते हैं। तो यहाँ आंसर है मुद्रा। और मुद्रा के अंतर्गत आपको पता होगा कि यहाँ पर अभी निर्मला सीतारमण ने बोला भी था कि शिशु लोन में जो हम जो भी शिशु लोन जो है टाइम पर पे कर देंगे ये, तो उनको क्या करेंगे हम दो परसेंट इंटरेस्ट की सब्सिडी भी देंगे और बहुत सारी स्कीम्स एमएसएमई के लिए लाए लाए थे। तो मुद्रा क्या है, मुद्रा का पूरा नाम है multi multi unit, sorry multi की जगह माइक्रो कर दीजिएगा, micro unit development and refinance agency, micro unit refinance agency, micro unit development and refinance agency. तो ये मुद्रा जो है इसकी शुरुआत दोस्तों की गई थी 2015 में, और 2015 में जब इसकी शुरुआत की गई तो इसमें तीन कैटेगरी के लोन दिए जाते हैं। एक दिया जाता है शिशु, एक दिया जाता है किशोर और एक दिया जाता है तरुण। तो शिशु लोन में पचास हज़ार रुपये तक का लोन दिया जाता है, इसमें पचास हज़ार से पाँच लाख तक के लोन दिए जाते हैं और इसमें पाँच लाख से दस लाख तक रुपये तक के लोन दिए जाते हैं। और ये जो मुद्रा है ये सिडबी के तहत, इसकी जो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है वो सिडबी है, सिडबी के तहत काम करता है। तो small industry development bank of India जो भारत का है, जिसका हेडक्वार्टर लखनऊ में है और मोहम्मद मुस्तफ़ा जो है इसके अध्यक्ष है, उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये तीन चार चीज़ें सिडबी के बारे में भी याद रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट इसका हेडक्वार्टर है जो कि लखनऊ में है, वो आपको याद रखना है। उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी। तो मुद्रा सिडबी के अंतर्गत काम करता है और मुद्रा तीन तरह के लोन देता है, micro unit development and refinance agency के रूप में ये काम करता है। और अभी अगर हम बात करें कि आपका जो एमएसएमई है उसकी परिभाषा भी सरकार ने बदल दी है। उसकी परिभाषा में दो चीज़ें बदली है, एक तो सर्विस सेक्टर में और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में दोनों में ही एक ही क्राइटेरिया कर दिया है, और दूसरा ये चेंज किया है कि सर्विस और मैन्युफैक्चरिंग जो है उसमें इन्वेस्टमेंट और टर्नओवर को क्राइटेरिया रखा है। यानी कि अगर मैं बात करूं कि एम एस एम यानी माइक्रो स्मॉल मीडियम, माइक्रो को बोलेंगे लघु, स्मॉल को बोलेंगे सूक्ष्म, सूक्ष्म मध्यम और लघु, ये जो तीन कैटेगरी है माइक्रो स्मॉल और मीडियम, इसमें क्राइटेरिया उन्होंने बदल दिया है। इन्वेस्टमेंट का क्राइटेरिया और आपका जो टर्नओवर का क्राइटेरिया वो एक साथ रखा है कि जिसका इन्वेस्टमेंट एक करोड़ रुपए तक का होगा, और उसका टर्नओवर पाँच करोड़ रुपए तक का होगा तो उसको तो माइक्रो में माइक्रो में वो इंक्लूड करेंगे। और फिर जिसका टर्नओवर एक से दस करोड़ होगा और जिसका टर्नओवर नहीं, सॉरी इन्वेस्टमेंट, और जिसका टर्नओवर जो होगा वो पाँच करोड़ से पचास करोड़ होगा। उसी तरीके से माइक मीडियम की अगर हम बात करें तो जिसका इन्वेस्टमेंट दस करोड़ से बीस करोड़ होगा प्लस जिसका टर्नओवर पचास करोड़ से सौ करोड़ होगा, उसको इस कैटेगरी में शामिल किया जाएगा। तो एमएसएमई में कई सारी सुविधाएं गवर्नमेंट देती है, इसलिए कई सारे ऑर्गेनाइजेशन इसमें शामिल होने की कोशिश करते हैं। तो उन्होंने एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया दे दिया है। पहले ये इन्वेस्टमेंट के बेसिस पर था, बाद में इन्होंने टर्नओवर के बेसिस पर करने का बिल लेके आए थे, लेकिन अब विरोध को देखते हुए इन्होंने बोला है कि दोनों को एक साथ कर दिया जाए। तो ये दोनों क्राइटेरिया जो पूरा करेंगे, इन्वेस्टमेंट एक करोड़ और पाँच करोड़ का टर्नओवर, उसको माइक्रो में इंक्लूड किया जाएगा। आगे बात करते हैं, हमारे एमएसएमई मिनिस्टर, मैंने दो तीन बार आपको पूछ लिया है, नितिन गडकरी। बार बार अगर हम इस ऑब्जेक्टिव के माध्यम से थोड़ी डिटेल देखेंगे तो हमें ज़रूर चीज़ें याद होती रहेंगी। नेक्स्ट की बात करें, which of the following country is going to fine two lakh riyals for not wearing mask outside, यानी कौन सी ऐसी कंट्री है जो मास्क नहीं पहनने पर दो लाख रियाल का जुर्माना करने जा रही है। तो दोस्तों ये सिटी कुवैत है और मैंने आपको बताया कि दो लाख रियाल यहाँ की करेंसी है और रियाल का अगर हम बात करें तो इसको रुपये में कन्वर्ट करें तो इकतालीस लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा अगर कोई मास्क नहीं पहनेगा। तो बहुत बड़ी न्यूज़ है, ऐसा करने वाला ये कंट्री है। आपको मैंने लोकेशन भी बताई थी, ये कुवैत है यहाँ पर और ये इराक तो है ही इसके पास में। तो कुवैत ने ऐसा किया है यहाँ पर। और कुवैत की अगर हम बात करें तो कुवैत का जो सिटी, कुवैत की जो वहाँ की राजधानी है वो कुवैत सिटी है। कुवैत सिटी लगा दी, सिटी लगा दी, सीधा सामने आ जाएगा। दिनार यहाँ की करेंसी है। और भारत से कुवैत के रिश्तों की अगर हम थोड़ा बात करें तो यहाँ भारत से जो ऑयल इंपोर्ट होता है, भारत ऑयल इंपोर्ट करता है, वो 10 से 12 प्रतिशत ज़रूरत जो है कुवैत ही पूरी करता है। साथ में कुवैत जो है भारत का इन्वेस्टमेंट पार्टनर भी है और कुवैत में कई सारे भारतीय जो है लेबर के लेबर जो है वहाँ पर उसके लिए भी जाते हैं, तो वहाँ नौकरियाँ भी उनको मिलती हैं। निम्नलिखित में से किस पाकिस्तानी एयरफोर्स, किसको पाकिस्तानी एयरफोर्स में युवा Hindu ground duty pilot officer नियुक्त किया है? तो वहाँ पर हिंदुओं को स्थान नहीं था पहले, और पायलट हिंदू या माइनॉरिटी बोल दीजिए पहली बार बना है, तो वो उनका नाम है राहुल देव। ये पहले जो है पायलट बने पाकिस्तानी एयरफोर्स में, ग्राउंड ड्यूटी ऑफिसर बने हैं। फीफा ने हाल ही में अंडर 17 महिला विश्व कप को रद्द कर दिया है। ये करने, ये कहाँ पर होने वाला था? तो ये इंडिया में होने वाला था और पहले अंडर 17 तो इंडिया कर चुका था, अभी हाल ही में इंडिया में होने वाला था नवंबर 2020 में, लेकिन अब इसको आगे बढ़ा दिया है, इसको 2021 कर दिया है। तो मार्च या फरवरी में 2021 में वहाँ पर होगा। फीफा की अगर हम बात करें तो फीफा जूरिख में है, हेडक्वार्टर इसका जूरिख में है और जियानी इन्फेंटिनो, जियानी इन्फेंटिनो इसके अध्यक्ष हैं। और अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना 1904 में हुई है और ये जो पेरिस में स्थापित की गई थी, लेकिन इसका हेडक्वार्टर जो है अभी जूरिख में है। चलिए नेक्स्ट बात करें, फीफा का फुल फॉर्म एक्चुअली फ्रेंच है, आप इसको इंटरनेशनल फुटबॉल एसोसिएशन बोल सकते हैं, लेकिन इसका फ्रेंच नेम है ये। अगर भारत में इस एक संस्था की बात करें तो भारत में आईफा करके संस्था है, ऑल इंडिया फुटबॉल एसोसिएशन, जिसके अध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें, हाल ही में किस मिशन के तहत हिंद महासागर क्षेत्र में चिकित्सा और अन्य सहायता उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा गया है? तो ये मिशन मिशन सागर है, जिसके तहत भारत ने जो हिंद महासागर में देश हैं, छोटे बड़े देश हैं, उनको चिकित्सा और अन्य खाद्य सामग्री उपलब्ध कराने का लक्ष्य रखा था। तो ये जो देश थे वो थे मालदीव, मॉरिशस, पांच देश हैं एक्चुअली। तो मालदीव, मॉरिशस, आपको पता होगा मॉरिशस से सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भारत में आता है, अब तो सिंगापुर हो गया है, मडागास्कर है, आपका कॉमरोस है और आपका सेशल्स है। तो ये सारे जो पांच कंट्री हैं इनमें भारत ने सोचा है कि वहाँ पर ये किया जाए। क्यों ऐसा कर रहा है? क्योंकि हिंद महासागर में भारत का, देखिए एक तो हिंद महासागर का बहुत इंपॉर्टेंस है, दूसरा पहला ऐसा महाद्वीप है जो इसका नाम किसी देश के नाम पर है, तो इंडियन ओशियन इसको बोलते हैं। और यहाँ पर सिक्योरिटी के पर्पज़ से या दूसरी चीज़ों के पर्पज़ से भारत अपना प्रभुत्व जमाना चाहता है, तो वहाँ के देशों को अपनी तरफ करने के लिए चीज़ें कर रहा है। ये एक मैप दिखा रहा हूँ मैं आपको, तो ये इंडिया है और इंडिया के बाद में श्रीलंका है, तो ये मालदीव है, ये सेशल्स है, ये कॉमरोस है, ये मडागास्कर है, ये मॉरिशस है। ये इन कंट्री को यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को जैसे सिक्योरिटी वगैरह के लिए भारत इनसे रखता है अच्छी मित्रता दोस्ती, ताकि चाइना वगैरह का प्रभुत्व नहीं रहे। आपको पता होगा चाइना भी यहाँ से जो है यहीं होकर गुजरते हैं। यहाँ विश्व का बहुत सारा ऑयल एक्सपोर्ट बात कर ले सऊदी अरब, यमन, ओमान की, तो यहीं से ऑयल एक्सपोर्ट वगैरह निकलता है। यहाँ पर अमेरिका का नौसैनिक अड्डा भी है, डियागो गार्सिया। तो ये ये रीज़न बहुत इंपॉर्टेंट है और इंडिया के नाम पर इसका देखिए इंडियन ओशियन नाम है, तो भारत भी यहाँ पर प्रभुत्व जमाना चाह रहा है। इसके बाद अगर हम बात करें V R R stand V R R stand for related to the foreign investment, foreign investment से रिलेटेड है वी आर आर. और ये वी आर आर का फुल फॉर्म क्या है? तो वी आर आर का फुल फॉर्म है यहाँ पर वॉलेंटरी रिटेंशन रूट। ये रूट क्या है? विदेश से जो इन्वेस्टमेंट आता है वो दो तरीके से आता है, या तो एफ डी आई के थ्रू आता है या एफ आई आई के थ्रू आता है। तो एफ डी आई के थ्रू आता है वो तो लॉन्ग टर्म के लिए आता है, यहाँ पर टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, पार्टनरशिप ट्रांसफ़र होती है। लेकिन एफ आई आई के थ्रू जो आता है वो एफ आई आई के थ्रू शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट होता है, कभी भी जा सकता है। तो ये वी आर आर के थ्रू जो आता है ये इसमें बाउंडेशन रहती है कि तीन साल तक आप उसको ले जा नहीं सकते। तो अभी काफ़ी चर्चा में है, आपका क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि एफ आई आई बहुत सारा भारत में करीब साठ हज़ार करोड़ का एफ आई आई वापस भाग गया है इंडिया से, वो लेके चले गए हैं। लेकिन वी आर आर जो है इसकी चूँकि इसमें बाउंडेशन है तीन साल तक, तो ये इन्वेस्टमेंट जो है अभी भारत में रुका हुआ है। तो इसमें भी करीब चार पाँच हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट आया था और वो इन्वेस्टमेंट जो है भारत में आ, है अभी भी रुका हुआ है। ये चार पाँच हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट मैं बोल रहा हूँ अभी थोड़े टाइम पहले ही आया है। बाकी तो इसके तहत भारत में जो डेढ़ लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट आ चुका है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, कि ये जो इन्वेस्टमेंट का रूट है ये डेप्ट में आता है, किसी इक्विटी में नहीं होता, यानी आपको एक फिक्स इंटरेस्ट मिलता है। इक्विटी और डेप्ट का मतलब इक्विटी में तो आप मालिक बन जाते हैं उस कंपनी के, शेयर ले लेते हैं वहाँ का, लेकिन डेप्ट में क्या आपको एक फिक्स इंटरेस्ट मिलता रहता है। तो डेप्ट मार्केट में ही इन्वेस्टमेंट आता है, इसलिए कई बार सुनने में नाम नहीं आता है। लेकिन अभी शेयर मार्केट में बहुत इंपॉर्टेंट बना हुआ है क्योंकि ये इन्वेस्टमेंट जो है स्थायी बना हुआ है। तो वी आर आर का फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, वॉलेंटरी रिटेंशन रूट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, निम्न में से किस राष्ट्रीय, किस दिन राष्ट्रीय तकनीकी दिवस मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय तकनीकी दिवस जो है 11 मई को मनाया जाता है। ये मनाया जाता है 1998 में हमारा जो पोखरण का परमाणु विस्फोट 11 मई को हुआ था, उसकी याद में ही ये तकनीकी दिवस जो है मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, which of the following countries started an operation named को operation warp speed. Warp speed नाम से एक ऑपरेशन कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन के लिए किया है, तो यूएसए है। ट्रंप ने अनाउंसमेंट किया हाल ही में कि वो जो जीएस के वैक्सीन है उसके हेड है फॉर्मर सलुवी, उनको और एक उनके जनरल है आर्मी के गुस्ताव पेमा, गुस्ताव पेर, पेरना, गुस्ताव पेरना, उनको इसका हेड नियुक्त किया है, पेरना है, फोर स्टार जनरल है, इनको नियुक्त किया है ताकि वो क्या कर सकें, ये कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन से रिलेटेड काम कर पाएँ और उसको एक बड़े लेवल पर कर पाएँ। तो वो ये बोल रहे हैं कि इस साल के अंत तक ये वैक्सीन आ जाएगी, दिसंबर 2020 तक। ये उनका बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक बयान है, लेकिन देखते हैं क्या होता है। Which of the following cycle is likely to hit Odisha? Odisha में कौन सा साइक्लोन जो है, ये आज का लेटेस्ट क्वेश्चन है, कौन सा साइक्लोन जो है हिट करने वाला है? तो एम्फन, एम्फन नाम का साइक्लोन जो है वो उड़ीसा को हिट करने वाला है। ये साइक्लोन के नाम इस तरीके से रखे जाते हैं दोस्तों कि साइक्लोन जो है किसी भी कंट्री जो रीजन है, जैसे भारत का अरब सागर है या वहाँ पर पश्चिम बंगाल है, तो वहाँ के आसपास के जो कंट्री हैं, जैसे भारत में भी तेरह कंट्रीज आसपास के हैं, वो एक सजेशन देते हैं और तेरह कंट्री तेरह तेरह नाम देते हैं, वन सिक्सटी नाइन नाम टोटल आते हैं और एक एक बारी बारी से, एक बार इंडिया का, एक बार मॉरिशस का, एक बार थाईलैंड का, ऐसे नाम रखे जाते हैं और फिर धीरे धीरे करके नाम जो है जैसे ख़त्म हो जाते हैं तो वापस बदले जाते हैं। तो एम्फन नाम जो है कभी अगर आपको पूछ ले तो थाईलैंड के द्वारा दिया गया है। और भारत जो है यहाँ पर एक जो रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर का भी काम करता है। भारत का जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है वो एक रीजनल डिपार्टमेंट का भी काम करता है और यही रीजनल डिपार्टमेंट इन तेरह कंट्री से अलग-अलग नाम लेता है और फिर तेरह कंट्री से जो नाम होता है वो एक एक करके इन नामों को वो धीरे-धीरे करके रखता रहता है। तो इसमें Iran, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates, Yemen, बहुत सारे नाम हैं, मालदीव, म्यांमार, ओमान, पाकिस्तान, श्रीलंका, थाईलैंड, ये बहुत सारे नाम हैं जो ये नाम सजेस्ट करते हैं। तो तेरह, तेरह देश तेरह नाम देते हैं, इस तरीके से चलता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट अगर हम बात करें तो which of the following social site is going to launch payment services in India and it is also under investigation. यानी कि अभी कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, इसका सीसीआई का नाम है, तो इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने बोला है कि अभी ये पेमेंट सर्विस लॉन्च करने वाले थे, इसको उन्होंने बोला है कि आपके ऊपर जांच होगी। तो ये Whatsapp है, Whatsapp के ऊपर ये बोला जा रहा है कि इन्होंने सही से काम नहीं कर रहे हैं। एक्चुअली Whatsapp क्या ऑलरेडी ये भारत में चलने वाली संस्था है और ये अपने जो कस्टमर है उनको इनबिल्ट वहीं पर सुविधा देने वाली है। तो ये बोला जा रहा है कि भारत में भी डिजिटल पेमेंट का मार्केट अभी चला है और उसमें ये गलत तरीके से कंपटीशन बनेगा, तो सीसीआई इसकी जांच कर रहा है। अगर ऐसा पाया गया तो सीसीआई जो है इन पर कार्रवाई भी कर सकता है। सीसीआई की अगर हम बात करें तो सीसीआई भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग है, कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है और ये सीसीआई की स्थापना जो है 2003 में 14 अक्टूबर 2003 को की गई थी और इसका जो हेड है वो है अशोक कुमार गुप्ता। अभी में हेड ऑफिस इसका नई दिल्ली में है, अशोक कुमार गुप्ता इसके हेड हैं, हेड ऑफिस इसका नई दिल्ली में है। और इसके एक्चुअली इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका ऑब्जेक्टिव है कि एडवर्स इफेक्ट ऑन कंपटीशन पर अगर पड़ता है, कोई गलत तरीके से अगर कंपटीशन को प्रभावित करता है तो उससे रिलेटेड मामलों की जांच करना इसका मेन उद्देश्य है। तो सीसीआई ने Whatsapp की जांच के बारे में भी बात की। तो सीसीआई आपको पता होगा Whatsapp या Facebook ने इन्वेस्टमेंट किया जियो में, तो जियो मार्ट और Whatsapp ये दोनों ही मिलकर जो है पेमेंट सर्विस और दूसरी सर्विसेज लेके आने वाले थे, तो यही वो डील हुई थी इसके बारे में। तो दोस्तों यही आज का हमारा Weekly Current Affairs था। काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए आपसे और Daily Current Affairs आपका चल ही रहा है। हम इसको मंथली पर भी कन्वर्ट करेंगे, ट्राई करेंगे कि मंथली भी लाया जाए। तो अगर कोई डेली नहीं देख पा रहा तो मंथली या Weekly देखकर अपनी नीड को पूरी कर सकता है। तो ठीक है दोस्तों, thank you so much for watching the video और नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं।